आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
दोस्तों, आज हमें एक सवाल दिया गया है जिसमें हमें कहा है कि यदि ए सदिश हमें दिया गया है, यहाँ पे दूसरा सदिश दिया गया है बी और एक और सदिश दिया गया है सी, तो हमें क्या दिखाना है कि ए क्रॉस बी बराबर है सात गुना सी के। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम ए और बी का सदिश गुणनफल निकालेंगे। तो देखिए इसके लिए हम क्या करेंगे, यह बराबर होगा सारणिक के, जिसमें आपकी पहली पंक्ति होगी I cap J cap K cap. दूसरी पंक्ति के लिए हम क्या करेंगे, ए सदिश के गुणक लिखेंगे। आई कैप का जो गुणक है, जैसे कि यहाँ दो है, तो हम आई कैप के नीचे दो लिख देंगे। जे कैप का तीन है तो तीन लिख देंगे, के कैप का छः है तो छः लिख देंगे। अगली पंक्ति में बी के लिए भी यही करेंगे। देखिए कितना आया, तीन माइनस छः और दो। ठीक है, अब इस सारणिक का मान आपको ए क्रॉस बी देगा। तो देखिए यहाँ से आई कैप गुना कितना बन जाएगा, छः, और यह छः गुना छः माइनस छत्तीस, तो यह प्लस छत्तीस हो जाएगा। ठीक है, आगे माइनस जे के साथ कितना आएगा, चार माइनस अट्ठारह, और के कैप के साथ कितना आएगा, माइनस बारह माइनस नौ। ठीक है, तो यह कितना बना, फोर्टी टू आई कैप और प्लस चौदह जे कैप, ठीक है, और माइनस इक्कीस के कैप दोस्तों। ठीक है, तो अब देखिए आपका यदि C के साथ हम सात गुना कर दें तो कितना बनेगा दोस्तों, सात गुना C, तो सात यदि गुना करें C सदिश में, तो देखिए C सदिश क्या है, छः आई कैप प्लस दो जे कैप माइनस तीन के कैप। अब दोस्तों यहाँ पे कोई अदिश संख्या आपने एक सदिश में गुणा करी है तो क्या होगा, यह सभी जो गुणक है यहाँ पे आई कैप का गुणक, जे कैप का गुणक और के कैप का गुणक, उन सभी के साथ यहाँ पे गुणा हो जाएगा। यानी सात गुना छः कितना बन गया, बयालीस आई कैप, सात गुना दो कितना बन गया, चौदह जे कैप, सात गुना माइनस तीन यानी माइनस इक्कीस के कैप। अब दोस्तों आप इन दोनों की तुलना कीजिए तो यहाँ पे हम देखेंगे कि यह दोनों सदिश बराबर हैं। ठीक है, तो हमने सिद्ध किया कि ए क्रॉस बी आपका बराबर है सात गुना सी के। यही हमें सिद्ध करना था। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।